अब हर खबर पर होगी हमारी नज़र पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा अपने मुबाईल पर नवस्कार मैं अमित कश्यापॉर आप देख रहें गामा टाइम्स तमाम उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों को देखने के लिए अब वन स्टॉप हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दबाले ताकि सबसे पहले ताज़ा अपडेट पहुचे आपके पार मुश्कार में विक्रम और आप देख रहे हैं हंगामा टाइम्स निउज पुतर प्रदेश की राज़दानी में आज विश्व आदिवासी दिवस को और काकोरी कांड को याद किया जा रहा है आपको बता दें सांस्कृतिक नव्यूक समिती द्वारा आज गोमती नगर के मीडिया संस्थान में इसकारिकम कायूजन किया गया है जहाँ पर कई लोगों को सम्मानित किया जाएगा और आदिवासी समाज के पूरवजों को याद किया जाएगा उन्हें नमन किया जाएगा इसके साथ साथ काकोरी कांड में शहिद हुए लोगों को स्रदांजली भी दी जाएगी और इसके साथ साथ एक आदिवासी दिवस पर एक पुस्तक का विमोचन सतीश कश्यप दोरा किया जागे जिसकी सारी तज़्वीर है हम आपको अपने चैनल पर सीधे दिखाते। आपकी निमास करते हैं। आपकी प्रकास की है बगुत ही यप बेक्दान करता हो कि यह अनधास कर पर चाहिए शॉर्दूर्श पहुंचाते हैं। आज जैसे कि मिश्व आदुवास्य दीवस के अवसर्प पर संच्था नोई वाक्शाइश्कृतिक सभा के द्वारा ही कारकर मायुजीत है आज का ये दिन बहुत ही अच्छा है तो कि आज ही के दिन अपने लखनों में काकुरी एक्षन जिसको कांड कहा जाता एक्षन हुआ था त्रेन को हमारे करांद कारियों ने देश के लिए एक खजाना लूटा था ऐसे अफसर पर आज ये कारकम संपन हो रहा है मैं विश आदवाशी दिवस आदवाशी मैं समझता हूँ समाज का इस देश का मूलवाशी जो कहीं बाहर से नहीं आया वह समाज आदवाशी समाज है और मैं तो यही समझता हूँ कि उसको किसी दूसरे उसमें अर्थ में नहीं लेना चाहिए बड़े ही स्वाहिमान के साथ ये आदिवासी समाज जो इस देश में जो मूल इस देश का मुख उपयोगी उपयोग करने वाला समाज है जल, जंगल, जमीन और इस समाज का इस देश के आजादी में बहुर बड़ा योगदन रहा है उसमें कई ऐसे प्रशिद रहे हैं इसमें बिर्शा मुंडा, तिलका मांजी और इस पिकार से बहुत ऐसे आदवासी करांतिकारी रहे हैं जिनोंने इस देश को आजाद करने में अपना योगदान दिया और भी तमाम ऐसे करांतिकारी रहे हैं जो आज जिनको हम केवाले तिहाज के पन्नों में ही बहुत गहराही में जाते तबी दूट पाते हैं अनिता समानते हम उनको नहीं जान पाते हैं, तो इस समाज का भड़ा योगदान है, और योगदान था, और इसलिमें हमारे इस संग्रठन के मुख करता धरता सिस्तिश कश्चप जी द्वारा, ये हर वर्ष ये कारकब मनाया जाता है, नई युआ पीडी को इस दिन की याद जाता है कि हमारे इस आदिवाशी समाज के कवा में से लोग रहे हैं, जो इन देश के लिए समाज के लिए बहुत कारिकिया और देश के लिए आउतिया दिए, प्रदेश के ऐसे बहुत सारे बुद्रिजीवी जिनका सामाजिक सांस्कृतिक और उत्साहितिक शेत्र में योगदान है, उनको सम्मानित करके इस संस्था ने इर्दमान स्थाबित किया है, यह संस्था प्रदिवर्ष सिस्कार इक्रम को मनाती है, जिससे एक आदिवाशी जिसको आज के मुखतित जी ने कहा कि हम मूल निवासी है इस घर्थी के, उनको एक प्रेणा मिलती है, हम संगडित होते हैं और बहुत कुछ करने का हमको हमारी प्रेणा मिलती है और हम उसे बहुत कुछ करने के लिए उत्साहित होते हैं, जिसको आदिवाशी समाज से तालूग रखते हैं, हम सब को बहुत गरव हैं। जो यहां क्या मुल लिवासी है, उनको क्योंकि बाट दिया गया, वो बहुत ही बटे हुए हैं, आपस में एक जूट नहीं हैं, इसलिए वो काफी पीछे हैं, हर मामने, चाहे बैकवर्डों, सब मुल लिवासी हैं, आदिवासी हैं। लेकिन आप देखिए दो प्रदेसों में, मद्ध प्रदेस और बिहार में, दो जगें आदवासीों ने संगर्थ किया। करने के बाद मद्ध प्रदेस में 36 अलग से अलग से अ भर थे आपना और बिहार में, क्या कहते हैं, वह भुव तधक हैं, आप राज भोसित कराया। जारखंट गोसित कराया दो रोज राष्ट जो है दो प्रिदेश इसमें पूरे इंडिया में जो आधिवासियों ने संघर्स करके अपने प्रिदेश को अलग बनाया और अज सबसे अच्छे जो राज चल लाए हैं वो दोनों राज चल लाए है जारखंट और तेजगार यहां पर सबसे आगे हो जैसा और जो आज है यहां पर सबसे आगे होगे जैसा हमारी संस्था ने विश्वाजवासि दिवस जो आज है युगनों के द्वारा उस कारकरम को पर ये देश की 75 आजादी है अमरत महसों को उसका भी कारकरम इसमें किया जा रहा है क्योंकि आधवासियों का इस देश की स्वतनता में बहुत बड़ा योगदान है जिसमें हमारे विर्शा मुंडा जी तिलका मांजी जी अंग्रेयों के खिलाब आजादी के लिए बिगुल बजाया था और प्रथम आजादी की चिंगारी जैसा कि इतिहासे बताया ये मंगल पांडे ने किया है प्रंत नहीं वह एक आजवासी विक्त के द्वारा किया गिया था उसके द्वारा ये चिंगारी यहां पर पैदा की गए थे और आज का दिन का कोरी कांड में भी असवाक लाओ गरा जो थे इन लो ने अपना अंग्रेजों के लाप ना फिरोद प्रिगट किया था उसका भी दिन है इसका उदेश से यह है कि जो हमारा आदवासी समाज है उसको एक सूत्र में बांधना है जिसमें कास्तोर से गोंड कश्यप निशाथ इनको आपस में समन्वे करना हमका मुक्रदेश है क्योंकि यह तीनों जातियां एक ही रीत रिवाज एक ही संसरत की पोसक है इनका कार सहल पिछले यह दूसरा कारकरम है इसके पहले अन्य समाजी कारकरम सांस्कृतिक कारकरम संसा कराती रहती थी कारकरम नवयोग संसा के माध्यम से मनाया जा रहा है जो आज़ वासि समाज के लिए सराहेनी कार्व है आज वासि का मतलब है प्रचीनता प्रधांता का कारण होती है तो जब हम इसरेस के प्राचीन वासिंदगान है तो हम सब से प्रधान है요 और बाहर से आए यहां, चाहे मैंगोलाइन हो अफिक हूँ चाहे आरने हो, सब आए और इस्टेस का सोसन करने आए, हम सीतापूर से श्चुछ। तो यहां पर जब सोशन हुआ हमारा तो एक बिवेक बुद्धी एक सहज बुद्धी का आजमी सासन करता है इंजीनियर डाक्टर महान पदो पर जाता है सहज बुद्धी का आजमी मेर छाट रहा है होटल पर पत्ता चाट रहा है